चालक परिचालक ने किया धर्ना प्रदर्शन आंदोलन केंडर सरकार द्वारा लागू किये गए नए कानून हिट और रन के खिलाफ ट्रांस्पोर्टर और ट्रक ड्राइवर हर्ताल पर चले गए हैं भारती न्याय सहिता 2023 में हुए संशोधन के बाद हिट और रन के मामलों में दोशी ड्राइवर पर 7 लाख रुपे तक का जुर्माना और 10 साल तक की सजा का प्रावधान है एक और जहां पूरे देश में वहनों के पहिये रुख गए हैं जिसके चलते देश में अफरा तफरी का माहौल है चालक परिचालक संग ने बताया कि इस हर्ताल का आम आदमी पर असर देखने को मिलेगा ट्रकों की हर्ताल से दूद सबजी और फलों की आवक पर असर पड़ेगा और कीमतों में भी उच्छाल आएगा साथ ही पैट्रोल और डीजल की सप्लाई कंटेनरों में होने के चलते पैट्रोल डीजल की सप्लाई रुख जाएगी जिसके चलते पिछले कुछ दिनों पहले से ही लोग पैट्रोल पम्प में लंबी-लंबी कतारों में देखे जा रहे हैं और जरूरत का सामान भंडारन करने में जुट गए हैं वहीं दूसरी ओर मध्यप्रदेश के सिवनी जिले के केवलारी नगर के परिचालक संग ने हिट एंड रन कानून के खिलाफ रैली निकाल कर अनू विभागिया अधिकारी राजस्व एवं थाना प्रभारी केवलारी को ग्यापन सौपा वहीं परिचालक संग ने बताया कि दो जनवरी दो हजार चौबीस को दोपहर बारा बजे से केवलारी नगर के उगली नाका में आंदोलन किया जाएगा और यदि इस कानून के खिलाफ उनकी यह मांग नहीं मानी गई तो यह आंदोलन जारी रहेगा और उग्र रूप में होगा ग्यापन सौपने के बाद चालक परिचालक संग आंदोलन स्थल में पहुँचकर सड़क पर बैट गए और शांतिपूर्ण रूप से अपना विरोध जताया परिचालक परिचालक द्वारा हर साल किया जा रहा है इसकत क्या उद्देश है आज जो सभी समथ कालक लोग है जो केंसासर के द्वारा जो हिट एंड रन कानून बनाय गया है उसमें जो है कि इनकी बैसे तो गरीब लोग है और उन्होंने जो है कि ड़स साल की सजा और साथ लाग का जरवाना वी का प्रावधान किया है उसके विरोध में आज समस्त क्योलारी की चालक लोग क्योलारी और आसपास के सभी लोग यहां पहुँचे हैं जब तक या कानून वापस नहीं होता है जब तक यह धारला पे रहेंगे और आध तो पहला दिन है जिसका हमने 10 समाफनी एजियम साब को दिये हैं समाफम्हां किसरी कि टीई प्यृट्य है को दिए और यह qaCh return स्थम तग्यार रहेगा इसके इने सातान के जार रहेंगे द्रावर यूदियू इन आवाद द्रावर यूदियू इन आवाद झाल, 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 झाल.